कि जो अभी हाल ही में जो लोग आ रहे हैं वो ऐसे क्षेत्र से आ रहे हैं, ऐसे इलाके से, ऐसे प्रदेशों से आ रहे हैं जहां कोरोना वायरस के मामले बहुत तेज़ी से बढ़े हैं और स्वाभाविक रूप से संक्रमित होकर के उनमें से कुछ हिमाचल प्रदेश में भी वो लोग पहुंचे हैं। हमने आज सभी डिप्टी कमिश्नर्स और सभी एसपी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के साथ विस्तार से चर्चा की है, बातचीत की है तैयारियों के सिलसिले में। और उसके साथ साथ में हमने ये भी आदेश दिए हैं कि जितने भी लोग हिमाचल प्रदेश में दूसरे प्रदेशों से आ रहे हैं उनको जब स्टेशन पर रिसीव किया जाता है तो पूरी सावधानियों के साथ वो काम किया जाए। हम चाहते हैं कि कोई भी हमारा कोरोना वॉरियर, चाहे वो डॉक्टर है, चाहे पैरामेडिकल स्टाफ है, चाहे हमारा सफाई कर्मचारी है, चाहे हमारा पुलिस कर्मचारी है, कोई भी उस संक्रमण का शिकार नहीं होना चाहिए। ऐसी परिस्थिति में जो भी व्यवस्था करने की आवश्यकता है उस व्यवस्था को करने के लिए सभी अधिकारियों को आदेश दिए हैं। और मैं इस बात को ज़रूर कहना चाहता हूं कि आने वाले समय में हो सकता है कुछ बढ़ोतरी और ज़्यादा हो, लेकिन फिर भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि ये लोग सीधे हम गांव में नहीं भेज रहे हैं। इन लोगों को इंस्टीट्यूशनल Quarantine की सुविधा में हम कुछ दिन तक रखेंगे। जब इनका टेस्ट हो जाएगा, टेस्ट होने के बाद जब हम आश्वस्त हो जाएंगे कि इनको कोरोना का वायरस नहीं है, ऐसी सूरत में ही उनको अपने अपने गांव जाने की अनुमति होगी। दूसरी तरफ से मैं आप सबसे भी इस बात के लिए निवेदन करना चाहूँगा कि एहतियात और जो परहेज, जो बातें हमने आपके साथ पहले भी की हैं, उन बातों पर ध्यान रखें। मेरा उन सभी भाई बहनों से, उन बच्चों से जो हिमाचल प्रदेश में इस संकट के दौर में दूसरे प्रदेशों से आ रहे हैं, अपने घर पहुंचने की उनकी बहुत इच्छा होगी स्वाभाविक रूप से, मैं उनसे निवेदन करना चाहूँगा कि वो भी हिमाचल प्रदेश में आने के पश्चात तमाम जो सारी बातें जो आवश्यक हैं कोरोना वायरस से सावधानियों की दृष्टि से, उनका पालन करें। अगर आपको प्रशासन इस बात के लिए आग्रह करता है कि आपको इंस्टीट्यूशनल Quarantine में होना पड़ेगा, आपका टेस्ट दो दिन या पाँच दिन के बाद होगा, उसका इंतज़ार करें। मैं इस बात से सहमत हूँ कि थोड़ी परेशानी आपको ज़रूर होगी, क्योंकि जिस प्रकार की सुविधा आपको घर में मिलेगी, जिस प्रकार की सुविधा में शायद आप पहले थे, उस प्रकार की सुविधा में आप वर्तमान में उस स्थिति में नहीं हो पाएंगे। अगर हम Quarantine की बात करते हैं तो ऐसी सूरत में थोड़ा वक्त आपको परेशानी ज़रूर होगी, लेकिन वो परेशानी आपको संक्रमण से रोकने में मददगार होगी और आपके परिवार को भी और समाज को भी।